Hello friends and welcome to our channel. तो फ्रेंड्स, आज हम करेंगे लिमिट्स का ये वीडियो है हमारा पार्ट टू, और इस वीडियो में हम बात करेंगे Idea of Limit कंटिन्यूड, क्योंकि इसके पहले वीडियो में पार्ट वन में हमने इंट्रोडक्शन टू कैलकुलस किया था, कैलकुलस क्या है, फिर उसके बारे में थोड़ा History के बारे में जाना था कैलकुलस के, उसके इंपॉर्टेंस के बारे में जाना था, फिर हमने जाना था लिमिट के बारे में, थोड़ा Idea of Limit का शुरुआत की थी, उसमें थोड़ी बहुत हमने बात की थी कि left limit is equal to right limit, तो लिमिट एग्जिस्ट होती है, वो सब हमने डिटेल में बात की थी। तो मैं आपको ज़रूर रिकमेंड करूँगा कि आप इस वीडियो को देखने से पहले पार्ट वन ज़रूर देख लीजिए, तो आपको इस वीडियो में और ज़्यादा अच्छे से समझ में आएगा। So now let's start. तो Idea of Limit को हम इस वीडियो में चार एग्जांपल्स से समझने की कोशिश करेंगे। तो हमारा पहला जो एग्जांपल है वो है कि verify limit four x square minus one divided by two x minus one when x tends to one by two is two. हमको वेरीफाई करना है कि ये एफ ऑफ एक्स जो हमको दिया है, जब x tends to one by two हो रहा है, इसकी लिमिट जो है वो टू आ रही है बाय टेबुलेशन मेथड। और इसमें एक नोट दिया है कि x does not equals one by two, क्योंकि आप जैसे ही x को वन बाई टू पुट करेंगे डिनोमिनेटर में तो वो क्या हो जाएगा, two two cancel minus one, मतलब one minus one which is equals to zero. और आपको पता है कि डिनोमिनेटर में ज़ीरो नहीं आ सकता। आ, हमने पार्ट वन में बात की थी कि कोई भी लिमिट को अप्रोच करने के लिए आप इसमें दिया है कि x tends to one by two, उसका मीनिंग है कि x वन बाई टू नहीं, x tends to. अब आपको पता है कि रियल लाइन में हम कोई भी पॉइंट को, रियल लाइन हो तो उसमें कोई भी पॉइंट हो उसमें हम या तो हम लेफ्ट हैंड साइड से अप्रोच करें या तो उसको हम राइट हैंड साइड से अप्रोच कर सकते हैं, जिसको हम लेफ्ट लिमिट बोलते हैं या राइट लिमिट बोलते हैं। तो वही हम करने वाले हैं सारे एग्जाम्पल्स में बाय टेबुलेशन मेथड। हम कोई भी फंक्शन को पहले left left hand side से अप्रोच करेंगे, फिर राइट हैंड साइड से अप्रोच करेंगे, फिर देखेंगे कि दोनों लिमिट की वैल्यू इक्वल है या नहीं। अगर दोनों लिमिट की वैल्यू एग्जिस्ट होती है और इक्वल है तो लिमिट एग्जिस्ट होती है, अगर नहीं है तो लिमिट डज not exist. अब इसमें टेबुलेशन मेथड में हम करते हैं कि पहले हम लेफ्ट हैंड साइड से अप्रोच करते हैं, मतलब ज़ीरो पॉइंट फोर नाइन जो हम one by two is equal to point five, तो जो पॉइंट फाइव से थोड़ा दूर है, फिर zero point four double nine point five के और कभी करीब आए, zero point four nine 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 तो और करीब आए पॉइंट फाइव के। ऐसे zero point four nine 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 भी आप ले सकते हैं। ऐसे आप बहुत ही जितना जा सकते हैं उतना करीब आप पॉइंट फाइव के जा सकते हैं लेफ्ट हैंड साइड से। इसकी वैल्यू जो है वो क्या आ रही है देख रहे हैं एफ ऑफ एक्स में। अब जब हम इस सब वैल्यू एक्स की वैल्यू को पुट करेंगे तो हमको मिल रहा है वन पॉइंट नाइन एट, फिर मिल रहा है one point nine nine eight, फिर रहा है one by one point nine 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 eight, फिर आप और एक वैल्यू लेंगे तो आपको मिलेगा one point nine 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 eight. तो आपको जो वैल्यू मिल रही है वो राउट आउट करेंगे तो क्या होगा, वो टू हो जाएगा।
मतलब लेफ्ट हैंड साइड से आप जब अप्रोच करेंगे तो आपको लिमिट की वैल्यू क्या मिल रही है, टू मिल रही है। वैसे जब आप राइट हैंड साइड से अप्रोच करेंगे, मतलब पॉइंट फाइव वन जो थोड़ा दूर है पॉइंट फाइव से, फिर पॉइंट फाइव जीरो वन और करीब आए, फिर point five zero zero one और करीब आ गए, और इसकी वैल्यू क्या है टू पॉइंट जीरो टू, फिर two point zero zero two, फिर two point zero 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 two. तो यहाँ पे भी अगर आप राउंड ऑफ करेंगे तो वो टू आ रहा है, मतलब दोनों लेफ्ट लिमिट और राइट लिमिट एग्जिस्ट हो रहे हैं और दोनों की वैल्यू इक्वल है। तो हमारी लिमिट क्या हो जाएगी, hence limit of f x when x tends to one by two is two. इसकी और एक मेथड है, सेकंड मेथड, कि आपको पता है कि four x square minus one, तो इसको हम लिख सकते हैं फोर एक्स स्क्वायर, मतलब सॉरी इसको हम लिख सकते हैं two x the whole square minus one square. तो ये क्या हो जाएगा, a square minus b square हो जाएगा, उसकी फॉर्मूला लग जाएगी ए प्लस बी और ए माइनस बी। जैसे ही आप ये फॉर्मूला लगाएंगे तो आप देखते हैं कि डिनोमीटर ये कैंसिल हो जा रहा है, two x minus one two x minus one, तो क्या बच रहा है टू एक्स प्लस वन। तो अगर आप अलजेब्रिक प्रॉपर्टीज़ को अप्लाई करेंगे तो आपको टू एक्स प्लस वन मिल जाएगा। तो जैसे आपको टू एक्स प्लस वन मिल जाएगा तो आप सीधा अगर पॉइंट वन बाई टू रख देंगे एक्स के बजाय, क्योंकि हम x tends to one by two है ना, प्लस वन, तो वो क्या हो जाएगा टू टू कैंसिल, मतलब one plus one which is equals to two. तो ये दोनों मेथड है, टेबुलेशन मेथड भी है और इस मेथड से भी आप अलजेब्रिक प्रॉपर्टीज़ का अप्लाई करके भी कर सकते हैं और लिमिट की वैल्यू हमको क्या मिलेगी, टू मिलेगी। यहाँ पे ये ग्राफिकली लिखा है क्योंकि आप जब अलजेब्रिक प्रॉपर्टीज अप्लाई करेंगे तो क्या हो जाएगा, लास्ट में हमारा फंक्शन है टू एक्स प्लस वन हो जाएगा, तो वो टू एक्स प्लस वन का ग्राफ बनाए और x at one by two देखो क्या हो रहा है, x at one by two हमारी वैल्यू जो आ रही है वो है ये वन और टू। तो ग्राफिकली भी आप ये वेरीफाई कर सकते हैं। इसमें नोट करने की बात क्या है कि f of one by two जो है is not defined, f of one by two is not defined, क्योंकि आपको पहले दिया भी हुआ कि x is not equal one by two, क्योंकि जैसे वन बाई टू पुट करेंगे तो वो जीरो हो जाएगा, तो वो पॉसिबल नहीं है। और इसमें लिमिट एग्जिस्ट हो रहा है, पर limit of f of x when x tends to one by two exist. अब मैंने ये क्यों लिखा है आपको बाद में पता चल जाएगा। लिमिट एट पॉइंट, जिस पॉइंट ये जो हमको tends to one by two दिया है तो उस पॉइंट पे तो लिमिट डिफाइन नहीं हो रही है, उस फंक्शन उस पॉइंट पे फंक्शन डिफाइन नहीं हो रहा है, पर उस पॉइंट पे लिमिट एग्जिस्ट हो रही है। वैसा नेक्स्ट एग्जांपल देखते हैं। हमारा नेक्स्ट एग्जांपल क्या है कि find limit of modulus x when x tends to zero. आपको पता है कि मॉड्यूलस एक्स क्या है कि जब उसकी वैल्यू ग्रेटर देन जीरो या इक्वल टू जीरो होगी तो वो modulus f x x बन जाएगा, और जैसे ही वैल्यू लेस देन जीरो होगी तो मॉड्यूलस एक्स माइनस एक्स बन जाएगा। तो हम इसको भी लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड से जीरो को अप्रोच करते हैं। पहले लेफ्ट हैंड साइड से तो पॉइंट जीरो वन, फिर माइनस पॉइंट जीरो वन, फिर minus point zero zero one, उनकी सबकी वैल्यू क्या हो जाएगी, मॉड्यूलस लग जाएगा, मतलब माइनस साइन हट जाएगी, मतलब point one point zero one point zero zero one. वैसे हम राइट हैंड साइड से अप्रोच करेंगे तो point one point zero one point zero zero one और मॉड्यूलस एक्स अप्लाई करेंगे और पॉजिटिव वैल्यू है तो कुछ फर्क आएगा ही नहीं, तो वो हो जाएगा point one point zero one and point zero zero one. तो हमारा फाइनल लिमिट क्या हो रहा है कि therefore limit when x tends to zero of f of x is equals to zero. अब अब जब इस फंक्शन में ये जो फंक्शन हमारा एफ ऑफ एक्स क्या है इसमें, मॉड्यूलस ऑफ एक्स। जब आप फंक्शन में एक्स की वैल्यू ज़ीरो रख देंगे तो क्या हो रहा है कि मॉड्यूलस ऑफ ज़ीरो, और मॉड्यूलस ऑफ ज़ीरो क्या हो जाएगा, ज़ीरो। तो इसमें क्या हमारा बन रहा है कि limit of f of x when x tends to zero exist हो रहा है और इक्वल टू ज़ीरो भी है, मतलब equal to f of zero. तो ये कंडीशन बनी है। इसमें क्या हो रहा था कि f of one by two is not defined but limit exist. इसमें क्या हो रहा है कि एफ ऑफ ज़ीरो भी डिफाइंड है, वैल्यू ज़ीरो है, लिमिट भी डिफाइंड है, एग्जिस्ट होता है, उसकी वैल्यू भी ज़ीरो है और दोनों इक्वल भी है। तो ये एक इसमें से हम निकाल सकते हैं। ग्राफिकली भी आप प्रूव कर सकते हैं। आप ग्राफ देखेंगे मॉडुलस का तो एट ज़ीरो वैल्यू क्या होगी, ज़ीरो हो जाएगी। दोनों साइड से अप्रोच करेंगे, देख रहे हैं आपके ज़ीरो के करीब हम पहुंच रहे हैं। वैसे हम तीसरा एग्जाम्पल लेते हैं, prove that limit of integer function when x tends to two does not exist. Integer function की लिमिट जब एक्स टेंड्स टू टू है तो एग्जिस्ट नहीं होती। तो हम फाइंड करने के हमको पता है कि इंटीजर फंक्शन की प्रॉपर्टी है कि जब हम रेंज लेते हैं, पहले वन से टू की बात करते हैं कि जब x हमारा वन या वन से ग्रेटर होगा और टू से छोटा होगा तो उसकी वैल्यू क्या है, वन है। क्योंकि इंटीजर फंक्शन में क्या होता है कि a x is greater than equals to a but less than b, तो इंटीजर फंक्शन ऑफ एक्स क्या हो जाएगा हमारा ए, मतलब ये ये वाली वैल्यू हो जाएगी। वैसे अगर टू से थ्री में हम देखेंगे तो x is greater than two equal to two and less than three, तो हमारा इंटीजर फंक्शन वो क्या है, ए है, तो इसमें क्या हो जाएगा हमारा टू हो जाएगा। तो अब हम लेफ्ट हैंड साइड से और राइट हैंड साइड से अप्रोच करते हैं। लेफ्ट हैंड साइड में क्या होगा, one point nine one point nine nine one point nine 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 point nine nine, तो मतलब ये वैल्यू एक्स की वन से ग्रेटर है पर टू से छोटी है, तो इंटीजर फंक्शन आप जैसे अप्लाई करेंगे आपको क्या मिलेगा, आंसर वन मिलेगा। और फिर two point one, two point zero one, two point zero zero one, two point zero zero one, right hand side से आप जब अप्रोच करेंगे तो एक्स की वैल्यू क्या है, greater than equal to two है बट लेस देन थ्री है, तो इसमें हमारा इंटीजर फंक्शन की वैल्यू क्या आ रही है, टू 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 टू। जब आप राइट हैंड साइड से अप्रोच करेंगे तो हमारे लेफ्ट लिमिट का आंसर है वन, राइट लिमिट का आंसर है टू, और लेफ्ट लिमिट और राइट लिमिट इक्वल नहीं है। Limit x tends to a plus is not equals to limit x tends to a minus. अगर ये ऐसा कंडीशन हो रहा है तो हमारा लिमिट एग्जिस्ट नहीं होगा, आपको पता ही है क्योंकि हमने पार्ट वन में इसमें बात की थी। यहाँ पे एफ ऑफ एक्स भी लिख लेता हूँ मैं, एफ ऑफ एक्स। आप ग्राफिकली भी देख सकते हैं कि देखो यहाँ पे ग्राफ ब्रेक हो रहा है, ज़ीरो से वन ही है ना, ये ज़ीरो से वन की रेंज में है तो हमारा इंटीजर फंक्शन की वैल्यू ज़ीरो है, पर जैसे ही वन हो रहा है तो हमारे इंटीजर फंक्शन फंक्शन की वैल्यू वन हो जा रही है, क्योंकि वन और वन से ग्रेटर ही रहूँगा और टू से छोटा होगा तो वैल्यू वन है, फिर थ्री है, तो ग्राफ ब्रेक हो रहा है, इसलिए इससे भी आप बोल सकते हैं कि limit does not exist. Example four देखते हैं। व्हाट इसमें, हाँ इसमें ये बात करनी है कि अगर आप इस ग्रेटर ग्रेटर फंक्शन में हमारा एफ ऑफ एक्स क्या है, एफ ऑफ एक्स है हमारा इंटीजर फंक्शन एक्स। जब आप एफ एक्स के बजाय टू रख देंगे, क्योंकि एक्स टेंड्स टू टू की बात हो रही है, तो integer function of two which is equal to two. तो इसमें क्या हो रहा है कि लिमिट एग्जिस्ट तो नहीं हो रही है, limit f f of x x tends to two does not exist, does not exist, but f of two is equals to two. तो function at value two defined है पर लिमिट डज not exist है। तो इसमें ये हो रहा है। पहले में क्या हो रहा था कि फंक्शन एट जीरो डिफाइंड नहीं है पर लिमिट एग्जिस्ट हो रही है। दूसरे में क्या हो रहा है कि फंक्शन एट पॉइंट जो हमको दिया है टेंस टू वो भी डिफाइंड है और हमारा लिमिट भी एग्जिस्ट होता है और दोनों की वैल्यू इक्वल भी है। इसमें क्या हो रहा है कि लिमिट तो एग्जिस्ट नहीं हो रही है पर फंक्शन एट पॉइंट टू हमारा डिफाइन हो रहा है। अब लास्ट एग्जाम्पल थे, what can you say about limit x tends to zero modulus x upon x और x does not equal to zero. क्यों? क्योंकि आप जब x आप जीरो रखेंगे तो फंक्शन not define हो जाएगा। तो here f of x is modulus x upon x. अगर x की वैल्यू जीरो से ग्रेटर है तो हमारा मॉड्यूलस ऑफ x क्या हो जाएगा, x हो जाएगा, और एफ ऑफ एक्स क्या हो जाएगा फिर x upon x हो जाएगा which is equals to one. और जब x की वैल्यू लेस देन जीरो है तो हमारा मॉड्यूलस ऑफ x क्या हो जाएगा, माइनस एक्स हो जाएगा, तो एफ ऑफ एक्स क्या हो जाएगा हमारा minus x upon x which is equals to minus one. तो यही हमने यहाँ पे लिखा है। आप लिमिट को जब लेफ्ट हैंड साइड से अप्रोच करेंगे तो minus point one minus point zero one minus point zero zero one, जैसे ही एक्स की वैल्यू छोटी है जीरो से आंसर क्या है माइनस वन। और राइट हैंड साइड से अप्रोच करेंगे point one point zero one point zero zero one, हमारी लिमिट की वैल्यू क्या है वन है। तो हमारा लेफ्ट लिमिट और राइट लिमिट इक्वल नहीं है, तो लिमिट डज not exist. तो ये हम क्या बोल सकते हैं इस फंक्शन के बारे में कि limit does not exist. But हमारा फंक्शन क्या है, f of x modulus x upon x where x tends to zero. तो आप जब एफ ऑफ जीरो लिखेंगे यहाँ पे तो हो जाएगा mod zero upon zero which is not defined, not defined. तो इसमें क्या हो रहा है कि लिमिट भी एग्जिस्ट नहीं हो रही है और लिमिट एट पॉइंट जीरो भी डिफाइंड नहीं है। तो यहाँ पे नोट में मैंने लिखा है example one, f of one by two is not defined but limit exist. फिर दूसरे एग्जाम्पल में f of zero is defined and limit of f of x is equals to f of zero. और फिर तीसरे एग्जाम्पल में क्या हो रहा है कि लिमिट तो एग्जिस्ट नहीं है but f of two exist. फिर एग्जाम्पल फोर में क्या हो रहा है कि लिमिट भी इक्वल नहीं है, लिमिट भी एग्जिस्ट नहीं होती और एफ ऑफ जीरो भी डिफाइन नहीं होता है या एग्जिस्ट नहीं करता। So we have enough ground to conclude that existence और value of limit of f of x when x tends to a is not defined by its value at a, namely f of a. मतलब एफ ऑफ ए और limit of f of x when x tends to a इन दोनों में कोई कनेक्शन नहीं है, इन दोनों के बीच में कोई कनेक्शन नहीं है। ये हमारा इस चारों एग्जाम्पल से ही कंक्लूजन निकलता है। सो फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो ज़रूर लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, जिससे हमको मोटिवेशन मिले। जल्द से जल्द आप थाउजेंड सब्सक्राइबर को पूरा करेंगे, जिससे हम आ, हमारे चैनल एक ऑफिशियल चैनल हम ये रजिस्टर हो सके यूट्यूब के पार्टनर प्रोग्राम के लिए। तो आप ज़रूर जल्द से जल्द हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो ज़रूर लाइक कीजिए और सब शेयर कीजिए। And thank you very much.